हेलो फ्रेंज तो आप सभी को गंगोर की हार दिक शुपकामना 해 गंगोर क्यों मनाई जाती है गंगोर किस तरीके से मनाई जाती है और आधिस्तान में विशेज इसका गंगोर का महत्व है उस पूरे व्लोग में आपको मैं यही जानकारी दूँगी तो ये हमारी गंगोर पुजा की कुछ फोटू है तो किस तरीके से पुजा की जाती है और ये जो हमारी बड़ी गंगोर है ये आप देख सकते हैं ये बड़ी करवी इस्चवर पारवती जी गंगोर शब्द का भगवान शीव पारवती के नाम से बना है गंगोर शीव और गोर यानी पारवती इसलिए शीव पारवती की पुजा की जाती है और ये चेत्र शूखल तीतिया को राजा हिमाले पुत्रिक गोरी का विवा भगवान संकर जी के साथ हुआ था तबी से ये परंपरा चालू हुई है यह हमारे इस मॉर्निंग का है और मॉर्निंग जब मैं उत्यते तो आज एक दिन पेले गंगोर से एक दिन में और यह सब बनाकर शाम को हम तड़ाते हैं और यह आज मॉर्निंग का जो हमारे मैंने morning में यहाँ पर सुबह आलू के पराथे बनाए थे और यह बचे सब खा रहे हैं उसके बाद दिन भर का काम रहता हैं काम करने के बाद फिर हम दिन में ही यह सब जो 70 पारे होते हैं नमचिन वाले होते हैं यह दिन में ही बना कर और भगवान के शाम को दातर मिला बोलता हमारे यहां पर और शाम को इसको बनाकर और शाम को ही चड़ा देते मिलने नाइट में तो यह आप देक सकते हैं यहाँ परवार जल रहा है काम एक्र बाद है फिर वापस यह लगी और उसके बाद में आतलने में लगी और यह सब भगवान बना रहे हैं और काफे स्ट्रोक से बना यूवी का और हम दोनों ने मिलके बनाए थे और इसकी कहानी तो यह होती है भगवान शंकर और पारवती नाराज जी के साथ ब्रमन करने निकले थे चलते चलते चेत्र शुकले तित्या के दिन वह घाव में पहुंच वे उनके आगमन यहाँ बढ़ी घंगोर नहीं बठोई किसी रिजन से तो यहाँ पर मिर्भावि जी और हम धातन वेला बोलते हैं तो यहां पर घंगउर को पानी पिलाए जाता है और घंगोर का महत्वए यह होता है कि हमारी कन्या तो मन चाहे पती की कामना के लिए वर्थ करती ए guvol.. बई लकान fading के लिए वरत्त करती है अपने पत्ती की दिरगायी के लिए वरत्त करती है और बहुत ही अख्या आफल बव्रक मूझे बहुत ही अच्छा लगता है यहां पडा को यह उसमोण बना के लेके गये थे वह सला रहे हैं और आपकर ने ये गंगोर का जब हम लेके आए उसके बाद सीतला सत्मी से ये गंगोर बीठाते हैं उसके बाद ये जो जवारे होते हैं इनको भी घर में भी लगाते हैं बहुत सारी गन्या और पानी पिलाते हैं इनको और इस तरीके से बड़े होकर फिर इनको पूजा करने इसके अंदर और ये कंकू, मेंदी, लच्चा, जल और ये स्वा सारे सामान लेके ये पूजा की सामागरी है और ये सब बगवान के चड़ाते हैं और इसमें फुल्श भी चलाने थे और ये बच्चे हम सब मंदिर पहुँच गए हैं यूविका और पर हम सब और यहाँ पर पूजा की साथ ही बच्चों को भी करें यूविका जयांसी भी करती है पूजा, कुवारी कन्याओं को भी पूजा करनी पड़ती है इसमें और ये फिर मैंने भी पूजा कर रही हूँ यहाँ पर यह यूवी का जैसे इसमें स्वस्तिक बना के मेहंदी और कंकू का और सोला बिंदिया लगानी पड़ती है और इनको भी बहुत इंट्रेस आता है बच्चों को भी पुजा करने में और यह राजस्तानी कल्चर में सबसे बेस्ट पुजा है जो की बच्चे भी करते हैं और बच्चे बहुत इच्छा इंज्वी और सेलीबेट करते हैं इसको भी दोनों भगवान के हाथ के निचे बाठ के चढ़ा Two Training के बगवान के दोनों चढ़ा हो बुजा निचे इनकी साढ़ी पूरी अन्हों कुछ हो कि इतना होगाए बगवान के एक एग hour हो गया है व्रीय मैं कि यह खेचुदा हो अद गया है प्दों कि लगा spielt ज़न संधी तिन जयाग हुए कि आनको कर Non चड़ा दाई यह सब चड़ा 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 तो यहां पर आरती होकर बच्चों की और मेरी आरती हो गई है और यहां पर ही हमने पूझा हो गई है और यह राजस्तान में मनाई जाने वाला इस्पेशल दिवार है पूझान के दूसरे ही यहां देज होता है और लड़किया और नव्यात अखन सोबा के लिए यह पूझा की जाती है इसमें एक बार राजा होते हैं जो चरने बोकर माली के घर में दूब बोई जाती है तो चरने बढ़ते हैं और माली की दोब भेती है वो गड़ जाती है माली सोचता है क्या बात है राजा चरने बढ़ते जा रहे है मेरी तो दोब क्यों गड़ती जा रही है तो एक दिन माली छु दिन तक हम गणगोर पूछते हैं वो इसकी पूजा करते हैं इसलिए जो ये दोबे वो हम ले जाते हैं इसे ही बहुत बड़ी पूरी यह है इसकी गणगोर की कहानी है बोलो ना ऐसे है इसे हैं आज गयो माज गयो राड़ ने दी वीरा ने मिल थाड़ी दी खाड़ी में वी जोड़ा वाड़ी में वीजोड़ा साथ परेड़ा मनमन जोड़े तारी फुझे स्वाज में वाज थारी किड़ी है किड़ी थारी जात है जात पर जुवात है गुजरातारों पाने आया उदेदे खाटों सारी आ आकरा लिडा लबरो फूल एक दो तीन चार पाट छे साथ आड़ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदा सोला इश्वर बागी भोर